सो now Brightcom group, अब आज तो यहाँ पर हालत ही जैसे सुबह खराब हो गई थी और अपर सर्किट जो है ना वो यहाँ पर चेंज हुआ और सर्किट ओपन हो गया, राइट। और यहाँ पर आप देखिए 10 मिनट के अंदर अंदर आपको देखने को मिलेगा 2 करोड़ शेयर में काम हो गया था और यहाँ पर ऑलमोस्ट 4.68 करोड़ शेयर्स में काम हो गया था जब अपर सर्किट लगा था यहाँ पर वाकई में। तो आज कुछ लेन देन तो यहाँ पर हुई है, ऑब्वियस सी बात है, लेकिन आप इसको यहाँ पर जो है ना जस्टिफाई नहीं कर सकते, एकदम यहाँ पर क्लैरिटी आपको नहीं मिल सकती कि बाई साइड और सेल साइड किसकी तरफ से था या रिटेल इन्वेस्टर्स का था, क्या था, ये आप डिटेल आपके सामने इतना ज़्यादा निकल के नहीं आ सकती। अगर आएगी तो वो किसी के यहाँ पर ना साइट पर आ जाएगी, किस फंडर ने कुछ काम किया होगा वो पता लग जाएगा, लेकिन बहुत मुश्किल है क्योंकि सर्किट खुला था तो कहीं ना कहीं डर की वजह से बेचा गया, फिर एकदम हिम्मत लाकर वो सर्किट लग गया, ऐसे कुछ यहाँ पर हुआ हुआ और उसमें रिटेल का हाथ ज़्यादा रहा है, ऐसा मुझे लगता है। तो अभी देखिए आप ना बहुत सारे सवाल हैं forensic audit को रिगार्डिंग, और ये forensic audit का टाइम, टाइम कितना लगेगा forensic audit आने में फाइनल। तो अभी देखिए यहाँ पर ना टाइम की अगर आप बात करें तो जो टाइमलाइन दी गई थी सेबी की तरफ से, जरा उस पर गौर करिएगा। लेकिन उससे पहले आप ब्राइटकॉम ग्रुप के यहाँ पर देखिए लेख देखिए, यहाँ पर 4 घंटे पहले, 5 घंटे पहले जगह जगह अब आपको यही दिखने लगा, why Brightcom group stock price hit upper circuit today, बाकी वगैरह वगैरह। आपको ऐसी चीजें देखने को मिलेगी, ऐसे आर्टिकल अब आते रहेंगे और वो आर्टिकल के अंदर वही चीजें, वही पुरानी डिटेल, शो कॉज मैसेज का यहाँ पर जो है ना, शो कॉज लेटर का यहाँ पर जो है ना पूरा उतरा हुआ होगा चिट्ठा, और वही चलता रहेगा। लेकिन टाइम की अगर बात करें तो टाइम कितना है, तो देखिए शो कॉज नोटिस जो आया था आपका, बहुत लोग कहते हैं कि यहाँ पर ना ये फाइनल है, फाइनल है, फाइनल है। फाइनल कहाँ से है भैया? आप चाहे ऊपर का पेज देख लीजिए चाहे नीचे का पेज देख लीजिए, यहां पर साफ-साफ लिखा है इंटरिम ऑर्डर, ना कि फाइनल ऑर्डर। लोग समझते क्यों नहीं है, ठीक है। तो ये आप समझिए, ये आपका forensic audit की फाइनल रिपोर्ट नहीं थी जो शो कॉज नोटिस आया था, उसके अंदर आपका कोई भी फाइनेंशियल audit यहाँ पर, फाइनल audit यहाँ पर जो है ना नहीं दे रखा था। ये सिर्फ शो कॉज नोटिस था, जो भी एलिगेशंस हैं उनके ऊपर यहाँ पर जो है बताया गया है। और फाइनल आपका आएगा यहाँ पर, जिस तरीके से टाइमलाइन दी थी 2 महीने, 2 मंथ के अंदर अंदर प्रमोटर को देने हैं सारे के सारे डॉक्यूमेंट सेबी को, यानी कि तेरह, अ, जुलाई, तेरह जुलाई तक आपको सब कुछ सबमिट करना है। एक टाइमलाइन दी गई थी आपका शेयर होल्डिंग पैटर्न की, एक टाइमलाइन दी गई थी आपका ऑडिट रिजल्ट्स की, एक टाइमलाइन दी गई थी आपको डायरेक्टर की नियुक्ति की। वो सारी चीज़ें यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी हैं, जो जो यहाँ पर पब्लिकली चीज़ें आनी थी अभी तक वो कंप्लीट हो चुका है कंपनी की तरफ से।
अब यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट का है, पॉसिबल है कि आपको ब्राइटकॉम ग्रुप की तरफ से एक नोटिस मिल सकता है, एक लेटर आपको आता हुआ दिख सकता है। ब्राइटकॉम ग्रुप या कहें बीएसई की साइट पर, वो बीएसई की साइट पर नोटिफिकेशन इस बारे में होगा कि यहाँ पर हमारी तरफ से सारे के सारे जो डॉक्यूमेंट्स हैं, जो लीगल डॉक्यूमेंट्स हमें जमा करने थे, वो हमने सेबी को जमा कर दिए हैं। तो ये यहाँ पर जो है ना पॉसिबल है कि आपके सामने ये नोटिफिकेशन आता हुआ दिखे। तो अगर ये 13 जुलाई से पहले सबमिट कर देते हैं, जो कि हो जाएगा 13 जुलाई के आसपास यहाँ पर जो है ना, अब अगर आप देखें कंपनी का तो हर चीज़ वो लास्ट डेट पर आकर ही कर रहे हैं, उससे पहले अभी तक यहाँ पर शेयर ना तो शेयर होल्डिंग पैटर्न जल्दी कर दिया, ना ही आपका ऑडिट रिजल्ट जो है वो जल्दी कर दिए, ऐसा कुछ भी नहीं है जो जल्दी कर दिया हो। आपके सामने अगर देखें तो फिर एक डेट का एक अनुमान जो 13 जुलाई का है, पॉसिबल है कि इस रवैये से यहाँ पर कहीं ना कहीं यहाँ पर जो है आपका जो ऑडिट सॉरी जो डॉक्यूमेंट्स है वो कहो 13 जुलाई के आसपास ही सबमिट करें जाकर सेबी को। सेबी के ऊपर यहाँ पर है 3-4 महीने लगते हैं ऑलमोस्ट। अगर देखें, मैंने आपके सामने एक बात करी थी सन फार्मा का जो ऑडिट हुआ था वो उसमें कम से कम 1.5 साल लग गया था। 1.5 साल ब्राइटकॉम ग्रुप के forensic audit को हो गया है ऑलमोस्ट। जो हम लोग उस वक्त बात कर रहे थे 1.5 साल 1.5 साल, वो सो कॉज मैसेज वो 1.5 साल के टाइम पीरियड पर ही आ गया। जैसे ही हमारा 1.5 साल पूरा हुआ तो पॉसिबल है कि सन फार्मा के अंदर जो 1.5 साल लगा था वो कहीं ना कहीं यहाँ पर भी अब 1.5 साल तो हो ही चुका है ऑलमोस्ट। तो हो सकता है कि यहाँ पर जो जैसे डॉक्यूमेंट जमा करे जाएं उनको तो सिर्फ चेक करना है ना, तो वो कहीं ना कहीं जल्दी से चेक होकर आपके सामने फाइनल forensic audit आपके सामने आ जाए। अब इसका यहाँ पर 1 महीना 2 महीना एटलीस्ट जुलाई से 13 जुलाई से आप यहाँ पर गिनकर चल सकते हैं कि 2-3 महीने तो एटलीस्ट आपको लेकर चलने ही होंगे, यानी जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर तक यहाँ पर पॉसिबल है कि आपके सामने फाइनेंशियल ऑडिट आ जाए, फाइनल ऑडिट आ जाए आपके सामने। और एक मैं आपके सामने एक रात की बात और बताता हूँ। बहुत सारे यहाँ पर ना बात चलती रहती है, हम हर चीज़ पर ध्यान देते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग हैं, 90% लोग हैं, क्योंकि कुछ 10% लोग हैं वो बीसीजी के पेपर्स की स्टडी करते रहते हैं, ठीक है, वो पेपर्स की स्टडी करते रहते हैं, चीज़ें गौर करते हैं, कभी कभार कुछ चीज़ें गौर करना भी भूल जाते हैं। लेकिन जो 90% शेयर होल्डर्स हैं वो ये नहीं देखते हैं कि कितना फाइनेंशियल ऑडिट यहाँ पर जो है ना चल रहा है, कितना टाइम पीरियड का। देखिए आपका ना सीधा सीधा लिखा हुआ है, SEBI initiated an investigation into the affairs of the company for the period covering financial year from 2015, 2014 से 2015 फाइनेंशियल ईयर और आपका 2019 से 2020 फाइनेंशियल ईयर तक का। इसका मतलब ये है कि आप यहाँ पर ये समझिए, ये टाइम पीरियड उन्होंने एक टाइमलाइन दे दी कि इतने इतने साल का यहाँ पर जो है ना फाइनेंशियल ईयर का हम चेक कर रहे हैं। आपका जो स्टॉक है वो 2021 मई अट्ठाईस, 2021 मई 28 तारीख को यहाँ पर जो है ना स्टॉक के अंदर रनअप स्टार्ट हुआ। जब बोनस वोनस नहीं हुआ था तो वो आठ रुपए के आसपास था, जब रनअप पहली बार स्टार्ट हुआ था ब्राइटकॉम ग्रुप के अंदर। तो वो उसके बाद जो नंबर्स आए वो आप ये समझिए कि उसका तो हमारे सामने पहले से ब्यौरा आ गया था, एक लेटर आ गया था कि इस इस तरीके से हम इस क्वार्टर में इतना करेंगे, इस क्वार्टर में हम इतना करेंगे। तो कंपनी की तरफ से वो तो आ ही गया था और उसके ऊपर आउट परफॉर्मेंस लगातार कंपनी दे रही थी। इसका मतलब ये है 2020 के बाद तो यहाँ पर जो है ना फाइनेंशियल जो audit नहीं कर रहे हैं, इसका मतलब यही है कि कहीं ना कहीं जो नंबर्स हैं हमारे सामने 2020 के बाद, फाइनेंशियल ईयर 2020 के बाद जो नंबर्स हैं हमारे सामने वो रियल है, राइट। अगर वो रियल ना होते तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो है ना सेबी उसका भी audit कर रही होती। ये भी एक बात यहाँ पर आ जाती है, तो ये गौर करने वाली बात है। और जो एक उछाल जो आई है, जो नेट सेल नेट प्रॉफिट में जो उछाल आई है वो 2021 मई के बाद ही आई है। ध्यान रखिएगा, 28 मई 2021 जब आपका Q1 start हुआ, जून का Q1 आया और उसके बाद अगस्त, सॉरी सितंबर और दिसंबर लगातार आउट परफॉर्मेंस करता चला गया ब्राइटकॉम ग्रुप। तो ये है आपके सामने। तो ये भी गौर करने वाली बात है, जो audit यहाँ पर हो रहा है वो सिर्फ 2015 से 2019-20 तक के फाइनेंशियल ईयर का audit हो रहा है, ना कि उसके बाद का। हम तो उसके बाद आए हैं। और अब चार्ट के ऊपर बात करें तो देखिए दस रुपये पिछहत्तर पैसे का यहाँ पर लेवल है और इसने वापस ट्रेंड लाइन के अंदर कदम रख दिया है। तेजी की अगर बात करें कहाँ तक हो सकती है, बारह रुपये नब्बे पैसे और तेरह रुपये पाँच पैसे के आसपास यहाँ पर जो है ना तेजी रह सकती है पूरी तरीके से, क्योंकि ये ट्रेंड लाइन पर फिर हम मैच करेंगे जाके। फिर वो तेरह रुपये पाँच पैसे, तेरह रुपये दस पैसे के आप आसपास यहाँ पर जो है ना तय होगा कि यहाँ पर और ऊंचाइयाँ यहाँ पर तुरंत ही निकल रही हैं या फिर थोड़ा सा डाउन साइड भी देखना है, तो वो कहीं ना कहीं देखने को मिल सकता है। सो let's see, देखते हैं। तेरह तक तो यहाँ पर कोई रुकावट लग नहीं रही है, यहाँ पर लगातार यहाँ पर जो है ना ठीक ठाक माहौल लग रहा है। तेरह रुपये भी अगर निकल जाता है तो फिर यहाँ पर जो है ना टारगेट बड़े निकल सकते हैं। सो उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए, और अगर आपको किसी वीडियो को प्रॉब्लम है, कुछ पूछना है, कुछ बताना है, कुछ कहना है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और अब दीजिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।